हेई व्योवर्स हमनी हैं प्रमाशना मेकोवर्स एंड टोड़ेइज टॉपिक हिस्ट्री ओफ मेकप मेकप कहां से आया मतलब हिस्ट्री क्या थी मेकप की तो एजिप्ट की क्वें थी लियूपैत्रा उसने सबसे पहले मेकप स्टार्ट किया था जो अपी पिक्चर्स लेकर स सारी एजिप्ट की क्वें लियूपैत्रा की पिक्स है चीक है तो सबसे पहले जो मेकप आया वर्ल्ड में वह लियूपैत्रा लेकर आई थी जिनको अपना ब्यूटी इन्हेंस करने का बहुत जादा शौक था क्योंकि वह एजिप्ट की क्वीन भी थी यह करीब फोर थाउ कामन वगेरा को बर्न करके आई मेकप करते थे जिससे उनके ब्यूटी इन्हेंस होती थी चूना वगेरा अपने फेस पे एजन कॉम्पैक्ट अप्लाई करते थे ऐसा माना जाता था कि लियूपैत्रा को काफी जादा सजने सवरने का भी शौक था तो वह पूरा मेकप में जाद थोड़ा फोकस करती थी और उस उनकी ब्यूटी इन्हेंस होती थी तो वही चीज है और ऐसा रियल में कि उस टाम के लोगों को तो जादा नौलिज थी नहीं लेकिन आज नौलिज भी और बहुत सारे प्रेडक्स भी हैं तो ऐसा बताया जाता है कि रोम के लोग होते थे वह रंग सफेद करने के लिए चाग पर गहला इस्तमाल करते थे जिसे रोज पैटल्स होती है उनको बरन करके क्रश करके ब्लश बनाया जाता है और लेप्स्टिक पर गहला है लोग बनाता है जो अपने टीद साफ करने के लिए प्यो में स्टोन यूज करते थे पर्श अपने लिप्स पर उनको यूज करते थे तो जैसे कि ये पिक्ट्रस में भी दिख रहा है कि मेकप करने के बाद ब्यूटे नहीं हैंस तो होती है उस थोड़ा सा ही ढंग से नहीं किया जाता था लेकिन जैसे भी होता था उस टाइम के अक्वार्डिंग मेकप वहीं से आया और यहां पर अब यह एक as in profession as in field and as in मतलब पूरा industry बन चुका है आज मेकप मेकप एक art है जिसे हर कोई सीखना चाहता है तो आज का यह था हर कोई बताता है मेकप क्या करना है किसे करना है कौन से product लेना whatever what is लेकिन कोई यह नहीं बताता है मेकप की history कहा है कहां से है as an artist किसने start किया बहुत से लोगों को आज कर यह भी नहीं पदा कि कैसे starting गोई and किसने start किया इतना basic knowledge हो है यह तो होना ही चाहिए हर आर्टिस्ट को जैसे किया pictures में देख रहे हैं कितने clean fairs मतलब उसके according जिस environment मों लोग उस time रहते थे इतना कुछ डबल अप नहीं हुआ था और आज के according आज तो काफी जादा डब डब हो चुके हर एक चीज तो I hope you like the video if you like share comment support thank you so much thank you